दोस्तों, आज हम बताएंगे कि आपकी मृत्यु कब होगी। इसके बारे में ये वीडियो को आप थोड़ा सही से देखें और समझने का कोशिश करें। ये एक कैलकुलेशन है और कैलकुलेशन के हिसाब से ही आप पता लगा सकते हैं। जैसे किसी भी व्यक्ति का जन्म जो रविवार का हुआ है तो देखिए इसकी औसत आयु नहीं है ये, इसको हमको निकालना है। अब कैसे निकालना है, तो जैसे रविवार है तो इसका उम्र दिया हुआ है, निश्चित है कि साठ है, चौरासी, ये मृत्यु का नहीं है। सोमवार है, मंगलवार है, बुधवार का चौसठ है, गुरुवार का चौरासी है, शुक्रवार का साठ है और शनिवार का एक सौ है। अब हम राशि देख लेंगे कि राशि में जैसे कि मेष है तो उसका साठ है, उसका वृष है तो पचासी है। इसको कैसे निकालना है ये चीज हमको देखना है। तो मिथुन का फिर पचासी हो गया, कर्क का सत्तर हो गया, सिंह का हो गया पैंसठ हो गया, कन्या का हो गया चौरासी हो गया, तुला का हो गया पचासी, वृश्चिक का हो गया पचहत्तर, धनु का हो गया फिर पचासी, और फिर अगर हम फिर धनु निकाले फिर पचासी, मकर का हम देखेंगे तो इक्यासी, कुंभ का जो है वो भी इक्यासी है और मीन का जो है वो भी इकसठ है। ये पूरा चीज हम इस बुक से हम दे रहे हैं और इसमें हम कैलकुलेशन खुद किए हैं, उस हिसाब से हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों, जिसमें जैसे मृत्यु हमको निकालना है तो मृत्यु अगर हम निकालना है तो जिस भी दिन आपका जन्म हुआ है पहले वो जन्म जान ले कि किस दिन हुआ है। अब हम जैसे कि किसी जातक का जन्म हुआ है मंगलवार को, तो हम उसका जो एज है वो चौहत्तर हम इसमें ले लेंगे कि उनका मंगलवार का इसका चौहत्तर है। और दूसरा है कि उसका राशि कौन सा है, तो राशि अगर हम कोई एक राशि ले लेते हैं, जैसे वृश्चिक राशि है, किसी भी जातक का वृश्चिक कोई भी राशि आपका हो सकता है, तो वृश्चिक राशि है तो हम इसमें पचहत्तर लेते हैं, ठीक है, पचहत्तर लिए। अब हम इसको दोनों को जोड़ेंगे तो पांच चार नौ और सात सात चौदह, एक सौ उनचास हुआ दोस्तों। देखो दोस्तों, ए, ए, अब इसको क्या करना है हम अभी आपको बता रहे हैं। numerology जैसे ये लग्न चार्ट है, लग्न चार्ट से किसी भी जातक का जो डेथ है वो निकाला जा सकता है, उसमें मारक कौन सा ग्रह है उस हिसाब से और उसकी महादशा कब चलेगी उस हिसाब से हम एक्यूरेट निकालते हैं। लेकिन किसी भी व्यक्ति को कोई भी एस्ट्रोलॉजर मृत्यु का डेट नहीं बता सकता है। अब है कि क्योंकि वो डेथ जो है वो ग्रह देगा और उस दो साल में उसको होगा, दो साल एक से, लेकिन कभी भी किसी के डेथ को नहीं बताना चाहिए, क्योंकि ये जो numerology है, astrology है या Palmistry है, किसी को मोटिवेशन देता है, उसका मोटिवेशन का काम करने का, क्योंकि उसको मोटिवेट करने का कि ये समय जो है तुम्हारे लिए अच्छा है, तुम अच्छा करके आगे जा सकते हो। ये नहीं कि उसको तुम डिमोरलाइज कर दो कि ये खराब है। अगर समय खराब है तो उसे ये बता दिया जाए कि उसका उपाय कैसे है, उपाय करके वो कैसे आगे जा सकता है। तो मृत्यु का रेट नहीं बताया जाता है, लेकिन इसमें सिंपल कैलकुलेशन है और मृत्यु को अगर इसके अंदर जानना है कि कब है कैसे है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसमें हम बताएंगे कि किस दशा में उसका थोड़ा लेंदी प्रोसेस होता है, वो numerology के, सॉरी astrology के हिसाब से आप निकाल सकते हैं, उसको भी हम आपको बताएंगे। सुबह का जो वीडियो आता है आठ बजे उसमें। लेकिन अभी जान ले कि जैसे एक सौ उनचास इसका निकला है तो हम एक सौ उनचास को दो से भाग देंगे, ठीक है। तो दो से भाग देंगे तो चौदह नौ तो चार आठ, यानी कि चौरासी, सॉरी चौहत्तर, चौहत्तर बरस के एक बरस, आधा बरस आगे या आधा बरस पीछे, इसके अंतर में इसकी मृत्यु हो सकता है। तो दोस्तों ये जो है ये हम निकाले हैं अपना एक्सपेरिमेंट के हिसाब से, क्योंकि इसमें दो से इसलिए भाग देते हैं कि एक तो जन्म दिन हो गया, एक जन्म राशि हो गया, तो इस दोनों इसके लिए हम दो से भाग दिए हैं। हम ये एक्सपेरिमेंट करके बताए हैं, आप इसको अप्लाई करें कि क्या ये आप ये सही है या गलत है। बहुत जातक का डेथ बारह साल में भी होता है, पच्चीस साल में भी होता है, पैंतीस में भी होता है, पैंसठ में भी होता है, सत्तर में भी होता है, अस्सी में भी होता है, सौ में भी होता है। तो हम उस चीज को इसमें क्लियर नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम ये कैलकुलेशन हम निकाले हैं ये astrology में। तो ये कहीं से मतलब कि ये दो से भाग देना या ये जो है ये थोड़ा सा इसमें क्लियर किया नहीं है पूरा टोटल, लेकिन हम इसे सटीक लेके हम इसको निकाले हैं। दोस्तों अगर ये चैनल आपको अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, और इसका जो एक्यूरेट वीडियो है कि क-, किस महादशा में आपकी डेथ होगी उसका हम आपको दे देंगे। और अगर ये आप अप्लाई कीजिए कि क्या ये सही है या गलत है, ताकि हमको भी समझ में आए, और नीचे कमेंट में लिखिए। धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते
यदि आप Vastu सीखना चाहते हैं,
दोस्तों इसके हर एक सेक्शन में साठ साठ वीडियो मिलेंगे।